नमस्ते अब्रीबन तो कैसे हैं आप सभी होप कि आप सभी हैपी एंड हेल्टी होंगे आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज में इस वीडियो के अंदर आपको बहुत इजी आसन बताने वाले हूं जो एदि आप बिगनर है और आप भी अपनी योगा जर्णे चैनल पर नहीं है और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को ज़रूर लाइक करें यस तो सबसे बेला आसन रहेगा हम बौडी को थोड़ा रिलेक्स करेंगे उसके बाद ही हम कोई भी आसन जब भी आप करते हैं तो बौडी को रिलेक्स करना बहुत ज़रूरी है तो हमारा राइट पर अंदर की तरफ लेप पर बाहर की तरफ लंबी घहरी सांस लेते हैं अपने दोनों हातों को अपने नीज पर लेक्के आएंगे हम एंड अपने दोनों कंदों को हम पीछे की तरफ कमर को एकदम स्ट्रेट रखेंगे थाकि हमारी स्पाइ करेंगे बोड़ी को एकदम ढीला छोड़ेंगे एकदम रिलाक्स करेंगे लागे बीधी अप्र टीख कर आँज चैनल से अपने हाथों को पास में लाएंगे इतेरे CPOS अपने राइट हैंड को लेफ्ट नी पे रखेंगे और लेफ्ट मेंका पीछे की तरफ और कंळ अधुषिट करेंगे。 तरफ इन्हेल एंड एक्सल के साथ हमें 5 सेकिंट तक होलड रखना है लंबी घहरी सांस लेते हुए सांस वापस बाहर की तरफ कि बोडी को रिलाक्स करेंगे नेक्स आइडम चेंज करेंगे 5 सेकिंट तरफ अपने लेफ्ट नी अपने लेफ्ट हाथ को लेफ्ट नी पर एंड रिलाक्स करते हुए अज़ लेते रहे सांस छोड़ते रहे आप इसको कंटीनू पाँस से दस बार कर सकते आप इसको कंटीनू अगें बॉड़ी को हम रिलाक्स करेंगे नेक्स आशन अच्छे से लंबी गहरी सांस लेते हुए बटरफ्लाई पूस अपनी दोनों पैरों को हम एक दूसरे के सामने लाएंगे अपनी पैल्वीन के पास में लाएंगे नेक्स्ट अपनी दोनों हातों से पने पैरों को पकड़ेंगे एंड बटरफ्लाई पोस हम स्टार्ट करेंगे यह आपकी फ्लेक्सिबिलेटी के लिए भी बहुत अच्छा असन है इसको आप डेली बैसिस पे कर सकते हैं एंड जो नेक्स्ट अम बॉड़ी को रिलेक्स करेंगे आप इसको कंटीनू और 10 सेकेंड या 30 सेकेंड तक आप इसको कंटीनू कर सकते हैं अभी नेक्स्ट अम करेंगे चाइल्ड पोस बॉड़ी को रिलेक्स करते हुए वजरासन पोजिशन में आएंगे सबसे पहले नेक्स्ट अपने दोनों हातों को मागे की तरफ लेके जाएंगे एंड हमारी नेक को पूरा नीचे की तरफ बोड़ी को एकदम डिला छोड़ते हुए एकदम रिलाक्स करते हुए लंबी गहरी सांस लेंगे सांस बाहर छोड़ेंगे बोड़ी को एकदम डिलाक्स करते हुए नेक्स्ट अम करेंगे अपने दोनों पैरों को उपर की तरफ उठाएंगे माउंटेन पोस अपने दोनों पैरों को पास में लाएंगे बोड़ी को एकदम डिलाक्स करेंगे अपने लेक को जसे स्ट्रेश करेंगे बोड़ी को रिलेक्स करते हुए एक्स प्लेंग पूस भुजंगा असन होल्ड रखेंगे फाइब सेकेंड तत अगें अपने पेरों को उठाएंगे माउंटेन पूस पास में लाएंगे पेरों को लंबी गेरी सांस लेते हुए अपने पेरों से वाकिंग स्टार्ट करेंगे अपने पेर को नॉर्मल लिमागी पीछे करेंगे लंबी गेरी सांस लेते हुए सांस बाट छोड़ते हुए अपने दोनों पेरों को रिलेक्स करेंगे अपने चेस्ट को अंदर की तरफ इपस को बाहर की तरफ इन्हेल यह अंदग्सेल इन्हेल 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 बटी को रिलेक्स करेंगे लंबी घहरी सांस लेते हुए सांस पार छोड़ते हुए बोड़ी को एकदम रिलेक्स करेंगे तो यह कुछ नॉर्मल आसन हैं जिनको अपने डिल रूटीन के अंदर आड़न कर सकते हैं जो अधी आप बीगनर है तो यह आप इन जो पांच आसन मैंने जो आपको बताएं से आप अपनी योगा जन्या पर स्टार्ट कर सकते हैं तो जो अगर आपको वीडियो अच्छा